Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज की वीडियो में आप लोगों से बात करने आया हूं saitama crypto coin के बारे में। saitama जो आप ऑलरेडी जानते हैं अपने माइग्रेशन के बाद बन चुका है saitama v2। प्राइस की अगर मैं बात करूं तो लास्ट 24 आवर के अंदर 2.50% जो है वो प्राइस पंप किया है। और आज की डेट में अगर मैं आईएनआर की बात करूं तो 26 पैसे के आसपास के पोटेंशियल का कॉइन बना हुआ है। कॉइन मार्केट कैप पर 2820 इसका रैंक है और 13,000 वॉच लिस्ट में इसको ऐड किया जा चुका है। ट्रेडिंग वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो ट्रेडिंग वॉल्यूम 44% डाउन है और जो saitama v2 की सर्कुलेटिंग सप्लाई है वो भी अभी तक कॉइन मार्केट कैप पर ऑफिशियली वेरीफाई नहीं की गई है। इट मींस कि saitama v2 के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है crypto मार्केट में एक बार फिर से खड़ा होना। saitama का जब प्रीवियस वर्जन चल रहा था, या आप बोले saitama v1 जिसको हम लोग saitama, अ, टोकन के नाम से जानते थे, उस टाइम पर लगता था कि saitama कम्युनिटी हम लोगों को काफी बड़ा अर्न करके देगी और कहीं ना कहीं पर एक कम्युनिटी ड्रिवन, अगर हम लोग अच्छी कम्युनिटीज की जब बात करते थे तो कम्युनिटी ड्रिवन जो है वो saitama को हम मानते थे। saitama ने हालांकि वेब थ्री टेक्नोलॉजी के अंदर काफी बड़ा काम तो किया, लेकिन crypto जिस हिसाब से हम लोग बिलीव करते हैं, अगर आपने पहले ही ये सोच रखा था कि इतनी बड़ी सप्लाई का टोकन नहीं बनाना, तो पहली गलती saitama की तरफ से कि उन्होंने बहुत ज्यादा सप्लाई का टोकन बना दिया। मतलब उनकी सप्लाई तो रही मीम crypto करेंसी कल्चर की तरह, लेकिन वो बार-बार बोलते थे कि हम लोग एक कम्युनिटी ड्रिवन है, मतलब हम लोग कहीं ना कहीं पर फर्दर प्रोजेक्ट्स में काम कर रहे हैं, कहीं ना कहीं पर हम लोग वॉलेट्स लेकर आएंगे, सपोर्ट करेंगे, प्रो वर्जन लेकर आएंगे, डैप यूज करेंगे, ऐसी बहुत सारी चीजें हम लोगों को saitama से बिलीव होना शुरू हो चुकी थी। लेकिन फाइनली saitama ने अपनी सर्कुलेटिंग सप्लाई को जब बहुत ज्यादा लेवल पर बिल्कुल कम कर दिया अपनी कम्युनिटी को स्ट्रांग बनाने के लिए, तो होल्डर्स का जो बिलीव सिस्टम था वो बिल्कुल कम फन खत्म हो गया। लेकिन आज मैं अगर बात करूं तो saitama v2 जो है वो एक बार फिर से ग्रो होना स्टार्ट हो चुका है। मतलब कहीं ना कहीं पर saitama कम्युनिटी ने जो अपने लिए फ्यूचर प्लान एक्सेप्ट किए हुए थे, उन्हीं फ्यूचर प्लान पर अब saitama जो है वो काम करना शुरू कर चुका है। और saitama ने जो अपना सबसे बड़ा फोकस इस टाइम पर बना रखा है वो है saitama का प्रो। मतलब कहीं ना कहीं पर saitama Pro जो है वो ऐप स्टोर पर लाइव भी हो चुका है और saitama Pro जो होगा वो saitama के लिए एक बहुत बड़ा कदम बन-, माना जा रहा है। मतलब अगर आज आप लोग फाइनेंस एंड पे बात करें तो फाइनेंस एंड पे चाहे आप लोग इसको एजुकेशनल कम्युनिटी मांग सकते हैं या कहीं ना कहीं पर साइ-, saitama फाइनेंशियल स्टेबल करने के लिए कोई वन स्टॉप शॉप लेकर आई है जहां पर saitama अपने एजुकेशन वर्टिकल को भी स्टार्ट करने वाली है। मतलब ये saitama का ऑलरेडी डिसाइडेड था कि we are a very, uh, सीमलेस कम्युनिटी ड्रिवन टोकन और हमारा जो फोकस होगा वो होगा हमारे कहीं ना कहीं पर ऐप पर, जिस एप्लीकेशन को उन्होंने saitapro का नाम काफी टाइम पहले ही दे दिया था, लेकिन उन्होंने ये चीज कहीं ना कहीं पर हाइड करके रखी कि हम लोग कभी ना कभी माइग्रेट भी कर सकते हैं। फाइनली माइग्रेट हुआ, लोगों को उसका बेनिफिट नहीं हुआ और saitama का वैल्यू वहीं से डाउन होना स्टार्ट हुई और लोगों का ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस बिल्कुल खत्म होना स्टार्ट हो गया। अब यहां पर दो फैक्टर निकल कर आ रहे हैं। पहला फैक्टर निकल कर आ रहा है कि अब saitapro जो है वो लाइव तो हो गया ऐप स्टोर पर, अब saitapro फाइनेंस के अंदर और नए से नए क्या कदम रखने वाला है। हालांकि जो saitama का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है उसके ऊपर फाइनली एक नेक्स्ट लेवल प्रोजेक्ट रेडी की बातें की जा रही है। मतलब कहीं ना कहीं पर saitapro जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि एक प्रॉपर कम्युनिटी ड्रिवन एक वॉलेट बनाया जाएगा या एक ऐसी एप्लीकेशन बनाई जाएगी जो कहीं ना कहीं पर वर्ल्ड वाइड यूजर्स को हेल्प करेगी, तो saitapro ने अब वो कदम उठाने तो बिल्कुल स्टार्ट कर दिए हैं। और कहीं ना कहीं पर अगर आप लोग यूएसडी स्टेक की बात करो तो कहीं ना कहीं पर 10 मिलियन यूएसडी स्टेक भी की जा चुके हैं crypto के अंदर। ये एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है लिक्विडिटी इंक्रीज करने के लिए कि किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर जब बहुत बड़े लेवल पर स्टेकिंग हो जाती है। तो जो saitama का वॉल्फ पैक है उसके अंदर आप लोगों को 10 मिलियन यूएसडी की स्टेकिंग का फीचर आया है और कहीं ना कहीं पर saitama ने अगस्त 6 को इसको अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर भी ट्वीट करके कंफर्म कर दिया। मतलब अब कम्युनिटी के पास स्टेकिंग भी आ चुकी है, saitapro उन्होंने बहुत अच्छे लेवल पर स्टार्ट भी कर दिया और कहीं ना कहीं पर जो टेस्टिंग है saitapro की उसके अंदर भी कुछ ना कुछ नए से नए चेंजिंग आने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं पर हमें इस मंथ के एंड तक saitapro के अंदर और भी नए से नए फीचर दिखने की बहुत ज्यादा उम्मीद बनाई जा रही है। और शायद इन्हीं ट्वीट की वजह से या saita कम्युनिटी ने जो अपने अंदर अब अपने इकोसिस्टम में ग्रो करना स्टार्ट किया है, अपने ऐप को ज्यादा से ज्यादा स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश कर रही है, इसी का शायद बहुत बड़ा रीजन बन रहा है कि saitama अब आप 24 आवर की भी बात ना करें तो सिर्फ लास्ट 1 आवर का भी चार्ट देखें। यहां पर देखिए मैं आपको saitama का लास्ट 1 आवर का चार्ट दिखा रहा हूं। अगर आप इसको 7 डे में कन्वर्ट करें तो 7 डे में बिल्कुल डाउन है। 1 डे में अगर आप आ जाएं तो 1 डे के अंदर saitama देखिए यहां से एक लास्ट 1 आवर की अगर मैं बात करूं इस टाइम पर लगभग 6:47 इंडियन टाइम है, पौने सात का टाइम है, और छह बज के दस मिनट के बाद से saitama का जो एक ग्राफ है ये बढ़ना स्टार्ट हुआ। मतलब कम्युनिटी ने जो चेंज करना स्टार्ट किए हैं, कम्युनिटी ने जो अपने वॉल पैक के अंदर saitapro के अंदर जो नए चेंजेस लाने की कोशिश की है, नए से नए फीचर्स को अडॉप्ट करने की कोशिश की है, शायद एक ये रीजन है कि saitama पे जो होल्डर्स हैं उनका बिलीव सिस्टम बढ़ना स्टार्ट हुआ है। हालांकि अगर मैं इंडियन होल्डर्स की बात करूं तो इंडियन होल्डर्स इतनी जल्दी अपना बिलीव अब दोबारा saitama v2 पर नहीं बनाएंगे, जिन्होंने ऑलरेडी बाय करके रखा हुआ है और माइग्रेट के बाद उनकी वैल्यू का टोकन है, अगर उन्होंने अभी तक सेल नहीं किया तो शायद वो अभी तक अब दोबारा सेल ना करें, क्योंकि कहीं ना कहीं पर saitama के इकोसिस्टम में एक बार फिर से बड़े से बड़ा फीचर इंट्रोड्यूस होता दिख रहा है। लेकिन मुझे अभी इंडियन यूजर्स की तरफ से या इंडियन होल्डर की तरफ से लगता है कि वो अभी नहीं लग रहा कि कहीं ना कहीं पर saitama v2 में अपना बिलीव सिस्टम दिखाएंगे या saitama v2 को ज्यादा से ज्यादा और बाय करने की कोशिश करेंगे। एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम और भी है, एक बिलीव सिस्टम में अगर saitama एक बहुत बड़ी कम्युनिटी है तो कहीं ना कहीं पर ट्विटर पर इसका जो वेरीफाइड प्रोफाइल है उसको ब्लू टिक मिल जाना चाहिए था। 4 लाख के आसपास इसके फॉलोअर्स हो चुके हैं, लेकिन आज भी एक नॉर्मल प्रोफाइल है, just like us, just like me, जैसे नॉर्मल मेरा प्रोफाइल है ट्विटर का अगर आप बात करें तो इसमें सिर्फ 4900 फॉलोअर्स है और saitama जहां 4 लाख फोल्डर हो, होल्डर हो चुके हैं। तो ऐसे में अगर आपका ट्विटर पर एक कम्युनिटी है और आप कहीं ना कहीं पर एक बेस्ट एजुकेशन कम्युनिटी ड्रिवन की बात कर रहे हो crypto के अंदर, तो कहीं ना कहीं उसका ऑफिशियल होना, उसका वेरीफाइड होना बहुत ज्यादा जरूरी बन जाता है। तो कुछ फैक्टर निकल कर जरूर आ रहे हैं और हालांकि जो saitama के फाउंडर हैं वो भी बार-बार ट्विटर को अप्रोच कर रहे हैं कि प्लीज हमारी इस कम्युनिटी के ट्विटर प्रोफाइल को वेरीफाई करो ताकि लोगों का बिलीव सिस्टम और ज्यादा ग्रो हो, क्योंकि ट्विटर ब्लू टिक एक बहुत बड़ा इंपैक्ट रोल प्ले करता है, आप भी जानते हैं crypto मार्केट के अंदर। तो कहीं ना कहीं पर saitama कम्युनिटी डेफिनेटली अब दोबारा से एक बार ग्रो होना स्टार्ट हो रही है। saitapro पर बहुत ज्यादा फोकस किए जा रहे हैं। हो सकता है हमें इस एंड तक और ज्यादा बुलिश रन इसके अंदर दिखाई दे, बट लेट्स वेट, क्योंकि अभी हम लोग सिर्फ 10 अगस्त की डेट पर है और अगस्त अभी 20 डेज और भी है, तो 20-22 अगस्त के बाद बाद मुझे लग रहा है कि saitama में हम लोगों को और अच्छे अपडेट देखने की पूरी उम्मीद बन रही है और कहीं ना कहीं पर एक बुल रन की उम्मीद जो है वो अगस्त के लास्ट वीक में या फिर सितंबर के फर्स्ट वीक तक आने की ज्यादा उम्मीद इस टाइम पर बन रही है, जिस हिसाब से saitama अपने saitapro पर अब काम करना शुरू कर चुका है। बट लेट्स सी कि एग्जैक्टली होता क्या है। और आप भी जानते हैं crypto करेंसी मार्केट जो है वो बिल्कुल एक कंप्लीटली हाईली वोलेटाइल मार्केट है। So if you want to buy any kind of crypto token, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.